नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर khojkhabar कार्यक्रम। क्या आपको लग रहा है कि इस देश में दोबारा कोरोना की वजह से लॉकडाउन होगा? क्या अंतर्राष्ट्रीय फ्लाइट्स यानी जो हवाई जहाज विदेश से आ रहे हैं उन पर रोक लगेगी? क्या कोरोना का खतरा बहुत सिर चढ़ के बोल रहा है? क्या है कोरोना प्रोटोकॉल? शायद इसे समझना हो, देखना हो तो आप देखिए कि किस तरह से कोरोना का डर सिर्फ और सिर्फ देश में चल रही bharatjodo yatra के लिए है। जिस तरह से एक के बाद दूसरे मंत्री सीधे सीधे निशाना साध रहे हैं bharatjodo yatra पर, Rahul Gandhi पर, उससे ऐसा लग रहा है कि देश में कोरोना का आतंक सिर्फ bharatjodo yatra के लिए है। ऐसी क्या वजह है कि anurag thakur देश की संसद के परिसर में खड़े होकर सीधे सीधे सवाल उठाते हैं कि देश का क्या एक परिवार प्रोटोकॉल से ऊपर है? मैं उनसे बस कहना चाहूंगी, anurag thakur जी, देश का कोई परिवार नहीं और आप खुद नहीं, आपकी सरकार नहीं, आपके और हमारे माननीय प्रधानमंत्री कोई भी कोरोना प्रोटोकॉल से ऊपर नहीं है। बस जरा बता दीजिए कि कहां चला रहे हैं कोरोना प्रोटोकॉल और क्या है कोरोना प्रोटोकॉल। एक बात बहुत साफ है कि bharatjodo yatra से भारतीय जनता पार्टी और modi सरकार डरी हुई, सहमी हुई नजर आ रही है और शायद यही वजह है कि एक के बाद एक लगातार इसे निशाने पे लिया जा रहा है, क्योंकि अब वह देश की राजधानी दिल्ली में प्रवेश करने जा रही है। 24 तारीख को देश की राजधानी में दस्तक देगी bharatjodo yatra. और आप देखिए कि जिस तरह से केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया पत्र लिखते हैं Rahul Gandhi को और कहते हैं कि आप कोरोना प्रोटोकॉल का पालन कीजिए, नहीं तो अपनी यात्रा स्थगित कर दीजिए। और इसके बाद मंत्रियों की लिस्ट लंबी होती जाती है। हमने आपको बताया है कि anurag thakur सीधे-सीधे gandhi परिवार पर निशाना साधते हैं और यह बताने की कोशिश करते हैं कि अंदर बहुत कुछ चल रहा है भीतर खाने, इस bharatjodo yatra या इसका जो असर, अ, पड़ रहा है उसे कंट्रोल करने के लिए।
है क्या एक परिवार सब प्रोटोकॉल से ऊपर है? ये तो मैं मान सकता हूं कि आज भी gandhi परिवार में कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष को ज्यादा एक परिवार को मान्यता मिलती है, लेकिन देश का प्रोटोकॉल, covid का प्रोटोकॉल तो उनको फॉलो करना पड़ेगा।
यहां पर मैं सरकार को ही सरकार के आंकड़े याद दिलाना चाहती हूं। भारत सरकार के अनुसार जो आंकड़े उपलब्ध हैं उनके अनुसार भारत की पचानवे फीसदी 95% पॉपुलेशन जो वैक्सीन के योग्य आबादी है वह वैक्सीन की पहली डोज ले चुकी है और 88 फीसदी यानी 88 फीसदी तो पूरी तरह से वैक्सीनेटेड है। यहां पर जब हम बात कर रहे हैं कि इसके योग्य यानी 12 साल से अधिक उम्र वाली आबादी, तो माननीय मंत्री महोदय आप यह बताएं कि अगर सरकारी आंकड़े यह कह रहे हैं कि 88 फीसदी भारतीय आबादी दोनों वैक्सीन ले चुकी है, तब फिर यह कौन सा प्रोटोकॉल है? क्या आप मान के चल रहे हैं कि जो 22 फीसदी रह गए हैं आपके आंकड़ों के अनुसार दोनों डोज से, एक डोज से तो बहुत ही कम, सिर्फ वही लोग Bharat Jodo Yatra में शामिल हो रहे हैं या चुन चुन के वही लोगों को दिखाना होगा? मुझे लगता है जिस तरह से निशाने पर लेने के लिए इस यात्रा को यह सारा कुछ रचा जा रहा है, वह बहुत साफ कर रहा है कि मकसद क्या है। यह सब कुछ एक राजनीतिक मकसद से रचा जा रहा है। सारा का सारा पूरा का पूरा माहौल जो बनाया जा रहा है वह यह बनाया जा रहा है कि किसी भी वजह से इस यात्रा के ऊपर लगाम लगाई जाए, या तो इस यात्रा को किसी तरह से सस्टेन करने के लिए, रोकने के लिए, या इसके असर को कम करने के लिए, या फिर सीधा-सीधा यह संदेश देने के लिए कि इसके जरिए covid फैल सकता है, कोरोना फैल सकता है और लोग जो इससे जुड़ रहे हैं उन्हें रोका जा सके। मकसद क्या है यह तो हमारे माननीय मंत्री ही बता सकते हैं। एक बात बहुत सीधी सी जो Rahul Gandhi कह रहे हैं Bharat Jodo Yatra में, जिसे बार-बार दोहरा रहे हैं और बहुत ही सरल शब्दों में उन्होंने सामने रखा कि वह नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान लगाने की कोशिश कर रहे हैं।
नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोल रहा हूं। आप मुझसे नफरत करो, आप मुझे गाली दो, ये आपके दिल की बात है। आपका बाजार नफरत का, मेरी दुकान मोहब्बत की।
ऐसा लगता है इस मोहब्बत की दुकान से भाजपा को बहुत परेशानी हो रही है। उन्हें लग रहा है कहीं उनकी नफरत के दुकान का शटर गिर तो नहीं जाए, पूरा नहीं थोड़ा कम गिर जाएगा या ग्राहक कम हो जाएंगे। कुछ ऐसी ही आशंका होगी जिस पर ध्यान और ज्ञान निश्चित तौर पर भाजपा के सांसद और मंत्री ही दे सकते हैं।
संसद का शीत सत्र चल रहा है और विपक्ष लगातार मांग कर रहा है कि संसद के भीतर सरकार चीन के बारे में बयान दे। चीन, अरुणाचल प्रदेश जो झड़प हुई उसको लेकर देश की संसद के भीतर अभी तक सरकार चुप है। अभी तक लोगों को समझ नहीं आ रहा कि बात बात पर अपनी बात कहने वाले, मन की बात सुनाने वाले प्यारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेकर रक्षा मंत्री, विदेश मंत्री सब इस मुद्दे पे देश की संसद के भीतर बोलने को क्यों नहीं तैयार हो रहे? वह भी तब जब विपक्ष लगातार मांग कर रहा है और शायद देश की जनता भी यह जानना चाहती है कि दरअसल अरुणाचल चीन सीमा पर हुआ क्या, किसने किसको ऊपर हमला किया और कोट अनकोट पिटाई को लेके जो हंगामा चल रहा है, दरअसल उसकी हकीकत क्या है। मुझे एक बात बहुत साफ लगती है कि इस पूरे प्रकरण पर संभवतः भारत सरकार आधिकारिक बयान देने से बच रही है और उसकी बहुत ठोस वजह है, क्योंकि यह सब जानते हैं कि संसद के भीतर अगर कोई भी मंत्री बयान देते हैं, प्रधानमंत्री बोलते हैं, रक्षा मंत्री बोलते हैं, विदेश मंत्री बोलते हैं, तब वह सरकार का आधिकारिक बयान होगा और संभवतः उसके बाद चीन अपना बयान देगा। इस पूरे प्रकरण पर अपना स्टैंड भी वह पब्लिक डोमेन में यानी लोगों के सामने रखेगा और ऐसा भारत सरकार फिलहाल नहीं चाहती, क्योंकि कहीं ना कहीं डर है। इससे पहले भी हमने देखा, इससे पहले जब हुआ था तब तो प्रधानमंत्री जी ने कहा कि ना कोई आया ना कोई गया, जबकि हम सब जानते हैं कि बड़े पैमाने पर भारतीय सैनिक हताहत हुए थे इससे पहले की भिड़ंत में। और एक बात और जिस पर हमारी आपकी सतर्क निगाह बनी रहनी चाहिए, वह यह कि अब पिछले कुछ समय से केंद्र सरकार पाकिस्तान का कार्ड खेलने के बजाय चीन का कार्ड खेल रही है। चीन के खिलाफ या चीन से जो संघर्ष है उसे लेकर ध्रुवीकरण करने की तैयारी चल रही है और यह पूरा का पूरा एपिसोड उसी क्रम में देखा समझा जाना चाहिए। बहुत दिलचस्प है यह देखना कि जब कांग्रेस नेता राहुल गांधी चीन का सवाल उठाते हैं, पूछते हैं सरकार से, पूछते हैं मीडिया से कि वह सरकार से यह सवाल क्यों नहीं पूछ रही कि क्या हुआ अरुणाचल सीमा विवाद के पूरे के पूरे एपिसोड में, तब सारे के सारे लोग हमलावर हो जाते हैं और जिस तरह से हमलावर होते हैं वहां मुख्य घटना गायब हो जाती है। भारतीय सैनिकों के अपमान की बात होने लगती है। विदेश मंत्री घटना के बारे में तो कुछ नहीं बताते, बस यह कहते हैं कि राहुल गांधी ने देश के सैनिकों का अपमान किया।
Yangtze a 13,000 feet. Yeah. At 13,000 feet, they are standing there defending our borders. They do not, they do not deserve to have the word pitai. The word pitai should not be used for our jawans, sir. Sir, our jawans are standing their ground. Please. So they should be respected, they should be honored, they should be appreciated. The- this is, this is not uh, uh, something which is appropriate.
और उसके बाद जिस तरह से मीडिया में अंधा खेल चलता है, उसका जिक्र करना भी शर्मनाक लगता है। यहाँ पर एक के बाद एक ग्राफिक बनते हैं और बताया जाता है कि किस तरह से किसने किसकी पिटाई की। सब कुछ काल्पनिक है, एक वीडियो गेम की तरह मीडिया परोसता है हमारे आपके बीच। लेकिन कई ऐसे एपिसोड इससे जुड़े हुए हैं जो हमें और आपको और भारतीय लोकतंत्र को शर्मिंदा करते हैं। औरतों के खिलाफ जो माहौल बनाया जाता है उससे हम सब ऑफेंडेड महसूस करते हैं। इसी क्रम में भाजपा के लिए खुलकर खेलने वाले कवि manoj मुंतशिर का भी जो बयान है वह बताता है कि गिरने की कोई सीमा नहीं होती। जब आप चाटुकारिता पे आते हैं तो कहां से कहां गिरते हैं, इसका इल्हाम खुद उन्हें नहीं होता। देखिए किस तरह से वह कहते हैं कि विदेशी महिला की कोख से पैदा होने वाला बच्चा कभी भी देशभक्त नहीं हो सकता।
अभी China को भगाया और हमें उस वक्त दुख होता है जब एक निहायत गैर जिम्मेदार राजनेता इस देश का यह कहता है कि हमारे सैनिक चाइनीज सैनिकों से पिट गए। इतनी शर्मनाक भाषा का प्रयोग किया जाता है, कैसे करता है कोई? पिट गए, हमारे सैनिक पिट गए। लेकिन मैं क्या दोष दूं? मैंने चाणक्य को पढ़ा है, आपने भी पढ़ा होगा। चाणक्य का स्टेटमेंट है, मैं कोट कर रहा हूं सीधे। आचार्य चाणक्य, विष्णुगुप्त चाणक्य ने लिखा है कि विदेशी माता से पैदा हुआ पुत्र कभी राष्ट्रभक्त नहीं हो सकता।
मुझे लगता है कि यह दिखाता है कि जो हमारी सोच है, जो नफरत की फैक्ट्री और इंडस्ट्री है, वह कितनी गंदगी उड़ेल सकती है हम सबके सामने। मामला बहुत साफ है कि चीन के इस पूरे एपिसोड पर नफरती ब्रिगेड दूसरे ढंग से खेलने को तैयार है। मूल मुद्दे को हटाकर नफरती एजेंडा चलाने की तैयारी है और शायद ये कहां रुकेगी इसका इल्हाम, इसका एहसास किसी को नहीं है। अंत में एक अहम खबर जो हमारे आपके और देश के भविष्य से जुड़ी हुई है। यह खबर आई है झारखंड से। मामला सिर्फ झारखंड का ही नहीं है, यहां झारखंड के जरिए यह तथ्य सामने आता है कि किस तरह से पूरे देश में बुनियादी शिक्षा को बर्बाद किया जा रहा है। यह रिपोर्ट बहुत अहम है। झारखंड के 16 जिलों से 138 प्राथमिक और अपर प्राइमरी स्कूलों में ज्ञान विज्ञान समिति झारखंड ने इसे सितंबर और अक्टूबर महीने में सर्वे करके तैयार किया। इसे हमारे सामने पेश किया विश्वविख्यात अर्थशास्त्री jeandrez ने। अब आप देखिए यह रिपोर्ट क्या बता रही है। यह रिपोर्ट बता रही है कि झारखंड के एक तिहाई स्कूलों में सिर्फ एक अध्यापक है। सिर्फ एक अध्यापक एक तिहाई सरकारी स्कूलों में है, जिनके जिम्मे हमारे देश के भविष्य को संवारने का काम है। और तो और प्राइमरी स्कूल यानी एक से पाँच तक के जो स्कूल हैं उनमें महज अड़सठ फीसदी छात्र आते हैं। और जैसे ही अपर प्राइमरी यानी कक्षा छः से और आठ के बीच बात होती है, वहां पर यह प्रतिशत गिरकर 58 हो जाता है, यानी लगातार शिक्षा का स्तर नीचे जा रहा है। अब आप देखिए कि jeandrez इसके बारे में हमें क्या बताते हैं। वह कहते हैं कि हाशिए पे जो समाज है, जो समाज के तबके हैं, जो आदिवासी हैं, गरीब हैं, दलित हैं, उनके बच्चों को बड़े पैमाने पर शिक्षा के अधिकार से महरूम किया जा रहा है। सरकारी स्कूल बंद हो रहे हैं, ये हम सब जानते हैं। पूरे देश में यह आंधी चल रही है सरकारी स्कूलों को बंद करने की। इसी के साथ-साथ jeandrez एक बहुत अहम सवाल उठाते हैं कि कोरोना में जब स्कूल बंद होते हैं, दो साल तक शिक्षा से बच्चे गायब रहते हैं, उन्हें वापस स्कूल के नेटवर्क में लेने के लिए कोई कोशिश नहीं होती। एक तरफ यह हाल है प्राथमिक शिक्षा का, और वहीं देखिए जब छात्र उच्च शिक्षा पर अपना हक जमाते हैं, कहते हैं कि उन्हें सस्ती और अच्छी शिक्षा मिलनी चाहिए, उन पर लाठियां बरसाई जाती हैं। इलाहाबाद में जो खौफनाक फीस वृद्धि हुई है इलाहाबाद विश्वविद्यालय में, उसके खिलाफ छात्र लंबे समय से संघर्ष कर रहे हैं और उन पर जिस तरह से पुलिसिया बर्बरता अपनाई गई, लाठियां चलाई गई, छात्रों के खून निकला, उससे एक बात साफ है कि झारखंड हो, उत्तर प्रदेश हो या पूरा देश, दरअसल ये सरकारें शिक्षा के खिलाफ काम कर रही हैं। दोस्तों, एक बात बहुत साफ है, मामला देश की संसद का हो, मामला हमारे आपके भविष्य का, बच्चों के भविष्य का हो, शिक्षा का हो, या फिर अमन की बात करने वाली यात्रा का हो, हर मुद्दे पर जो जमीन से जुड़े हुए मुद्दे हैं उन पर हमला लगातार तेज हुआ है और शायद आने वाले दिनों में और तेज होने की आशंका है। ऐसे में बहुत जरूरी है आप सच के साथ खड़े रहिए, सच्ची खबरों को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए न्यूज़ क्लिक khojkhabar. शुक्रिया।